देखो, डॉक्यूमेंट में नाम राकेश शर्मा है, वैसे यहाँ पर राहुल शर्मा के नाम से जानते हैं मुझे। और निरंतर जब से पार्टी बनी है तब से हम लोगों के बीच में, पूरे भारत के अंदर ऐसा कोई मुख्यमंत्री नहीं है, ऐसी कोई पार्टी नहीं है जिन्होंने ये बोला हो कि हमें, हमने काम करा है तो वोट देना, नहीं तो मत देना। एकमात्र मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं जिन्होंने तो एमसीडी में भी केजरीवाल।
नमस्कार, स्वागत है आप सबका डबल AA News में। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बुराड़ी विधानसभा और कादीपुर वार्ड में हम लोग मौजूद हैं, Ward No. 6 से। और मेरे साथ जो शख्सियत जो आपके दिखाई पड़ रही है उनका नाम है राहुल शर्मा उर्फ राकेश शर्मा। नाम दो हैं लेकिन शख्सियत एक है। इनसे जानते हैं कि नाम दो होने से इनको कितना लाभ भी होता है और कुछ मुश्किलातें भी आती होंगी। बाकी यहाँ से काफ़ी पार्टी के लोग भी आ, आ रहे हैं, जैसे दावेदारी, भावी प्रत्याशी की दावेदारी हो रही है। तो राहुल जी से भी हम जानने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पे अभी आम आदमी पार्टी द्वारा कितना कार्य हुआ है, ताकि जनता को एक सोचने का प्रयास करना पड़े कि उन्हें कौन सी पार्टी को लेके आना है, क्योंकि फैसला तो जनता के हाथ में ही रहेगा। तो क्या बोलना चाहते हैं आप राकेश जी, या मैं बोलूँ राहुल जी?
देखो, डॉक्यूमेंट में नाम राकेश शर्मा है, वैसे यहाँ पर राहुल शर्मा के नाम से जानते हैं मुझे। और निरंतर जब से पार्टी बनी है तब से हम लोगों के बीच में हैं, कोई कन्फ्यूजन नहीं है लोगों के अंदर। और हमें जो बीजेपी वाले होल्डिंग लगा रहे हैं, बैनर लगा रहे हैं, उसकी ज़रूरत नहीं है हमें, क्योंकि हम हर घर तक, हर परिवार तक, हर टाइम में रहे हैं। आप
जैसा विधायक प्रतिनिधि बिजली विभाग आपके अंडर आ जाता है।
हाँ, बिजली विभाग पूरी विधानसभा का मैंने देखा है।
अच्छा।
हर कॉलोनी, हर गांव, हर गली में मैंने काम करवाया विधायक जी के प्रयास से। विधायक जी ने बहुत कार्य किया है। अभी जैसे विधानसभा चुनाव थे, पूरे भारत के अंदर ऐसा कोई मुख्यमंत्री नहीं है, ऐसी कोई पार्टी नहीं है जिन्होंने ये बोला हो कि हमें, हमने काम करा है तो वोट देना, नहीं तो मत देना। एकमात्र मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं जिन्होंने सबके सामने पब्लिक में, एक एक गली में, घर में जाके सभी के सामने बोला कि हमने काम किया है तो वोट देना, नहीं तो नहीं देना। हम उसी को लेकर अब जो नगर निगम के चुनाव हैं उसी मैसेज को लेकर हम सब के बीच में जा रहे हैं। हर गांव में, हर कॉलोनी में, हर गली में डोर टू डोर भी करने हैं। हमारा कहना बस यही है कि आम आदमी पार्टी ने काम किया है, बदलाव किया है विधानसभा के अंदर, तो एमसीडी में भी केजरीवाल।
जैसे जब सीएम जब केजरीवाल चुने गए थे, एक आम आदमी पार्टी की एक लहर आई थी, तो अभी एमसीडी में भी हम लोग जाते हैं, जगह जगह सर्वे लेते हैं, तो अंदर की बात मैं आपको बता देता हूँ, मैं भी खुलासा कर देता हूँ। तो जनता के मुंह से हमें सिर्फ आम आदमी पार्टी ही सुनाई दे रहा है। तो लहर ये लहर में ही रह जाएगी या लहर से जब अगर कार्यकर्ता एमसीडी बहुमत से आ जाते हैं तो कार्य होंगे या नहीं होंगे?
देखो, लोगों के बीच में जबरदस्त उत्साह है। क्यों उत्साह है? क्योंकि अरविंद जी ने कार्य करके दिखाए हैं। बीजेपी पंद्रह साल से नगर निगम में है, उन्होंने क्या किया है? सिर्फ भ्रष्टाचार किया है और न तो उनके पास में कर्मचारियों के देने के लिए तनख्वाह है, कुछ भी नहीं है, न उनके पास में कोई प्लान है। जैसे अरविंद जी ने आकर प्लान किए हैं, स्कूल हो, हॉस्पिटल हो, गलियां हो, नालियां हो, बिजली हो, पानी हो, हर चीज़ में अरविंद केजरीवाल जी ने कार्य किया है। हमारी विधानसभा के अंदर मैं आपको गिनवाना चाहता हूं, विधायक श्री संजीव झा जी के प्रयास से कितने कार्य हुए हैं। आप देखेंगे नंगली पुना के अंदर एक कॉलोनी है। जब बीजेपी सरकार थी, कांग्रेस थी, हमेशा वो बोलते थे कि हम कॉलोनी में काम, अनऑथराइज में काम नहीं कर सकते, लेकिन जैसे ही विधायक संजीव झा जी आए, उन्होंने पूरी कॉलोनी की गलियां बनवाई हैं। उसके बाद मेन रोड नंगली पुन्ना का बनवाया है। उसके बाद नंगली पुन्ना के अंदर जो आप देखते होगे घुसते ही बहुत पुलिया है, उस उसको बनवाया है। उसके बाद में पुस्ते के पास में रोड है, वो बनवाया है। उसके बाद में अमन कॉलोनी है पूरी, ये कादीपुर गांव के अंदर आती है। और गांव के अंदर पहले क्या था कि आपने भी देखा होगा कि सांसद ने गोद लिया था, कादीपुर गांव को गोद लिया था, एक ने कांग्रेस के सांसद ने अब्राहिमपुर गांव को गोद लिया था, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं करवाया।
हाँ, गोद लिया, मैं भी बोलने वाला था।
इंतजार करके कादीपुर में भी जो एक्सटेंशन है उसमें विधायक श्री संजीव झा ने पानी की पाइपलाइन डलवाई है। उसके अलावा वहां पर उन्होंने गलियां बनवाई है। उसके बाद हम आते हैं कुशक वन। आप कभी, आपको फिर बुलाना चाहूँगा, मैं आज ही बोल रहा हूँ, कुशक वन गांव में आप जाएंगे, कुशक वन गांव की पूरी गलियां और जो मेन रोड होता है फिरनी रोड बनकर अच्छे से तैयार है। उसके बाद में आप आगे आते हैं, एक और कॉलोनी है बी ब्लॉक, जिसको ये अब्राहिमपुर गांव की बी ब्लॉक बोला जाता है, उसका भी पूरा कार्य विधायक श्री संजीव झा जी के प्रयास से हुआ है। उसके बाद में आप जाएंगे पुस्ते में, पुस्ते की साइड में क्या होता है, बुराड़ी की साइड में जाम लगता था, तो 40 फुटा 40 फुट का चोट, मतलब उसको चालीस, हाँ हाँ हाँ, और इतना सुंदर है।
हाँ, जाम की समस्या थी, अभी चौड़ी हो गई है रोड, जो रोड है चौड़ीकरण हो गया रोड का।
मैं आपको वहाँ पर भी एक बार लेके चलूँगा, क्योंकि वहाँ वो भी, वह भी कार्य बुराड़ी के लोगों के लिए बहुत अच्छा है। वह कार्य भी विधायक श्री संजीव झा और आम आदमी पार्टी द्वारा किया गया है। उसके बाद हॉस्पिटल कितना अच्छा है। हॉस्पिटल कोरोना काल में हर जगह लोग भाग रहे थे इधर उधर, लेकिन बुराड़ी के लोगों को कोई तकलीफ नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पर विधा, उनके विद-, हमारे विधायक श्री संजीव झा जी के द्वारा अच्छा सुंदर हॉस्पिटल बनाया गया है। मेन रोड आप देखेंगे, ये हिरन की जो है पुलिस चौकी, यहाँ से लेके बुराड़ी तक मेन रोड बनाया गया है विधायक श्री संजीव झा जी के द्वारा। उसके बाद आप आते हैं दर्शन बिहार में, कल सीवर का उद्घाटन हुआ, वहाँ की गलियाँ बनाई गई है, उत्तर सात उद्घाटन है।
कल तो सात उद्घाटन हुए हैं।
और उत्तराखंड कॉलोनी है उसको बनाया गया है। बैक साइड में आप जहाँ बैठे हैं इसके बैक साइड में कादी विहार है, पूरा कादी विहार को विधायक श्री संजीव झा जी ने बनवाया है। जितनी गलियाँ हैं उसमें वो चार ब्लॉक हैं कादी विहार, कोई छोटा नहीं है। आज यदि हम बोल दें कि एक गली के लिए किसी को भी बीजेपी को वो एक गली नहीं बनवा सकते हैं, लेकिन विधायक जी ने ऐसी कोई कॉलोनी, ऐसा कोई गांव नहीं है जहां पर का, कार्य नहीं किया हो।
जैसे आपने भी बोला कि कांग्रेस के एक सांसद ने जैसे इब्राहिम को गोद लिया, ऐसे ही भाजपा ने कादीपुर को लिया था।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो क्या लग रहा है कि गोद लेना तो एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो क्या लगा कि गोद लिया एक अमाउंट आई होगी तो कहाँ गई?
कुछ करके नहीं दिखाया। उनका जो है ना भाषण में,
क्योंकि हर देखो ना, हर अगर मैं नॉर्मल सी बात करता हूँ, अगर एक हम पेन भी लेने जाते हैं, ये पाँच दस इसकी अमाउंट होगी, तो गोद लेना तो बहुत बड़ा एक शब्द हो जाता है, तो क्यों नहीं कर पाए वो, मतलब खरे क्यों नहीं उतरे?
देखो मोदी जी ने जो चलाए हैं ना, जैसे ही आए हैं उनका बस सिर्फ डायलॉग बाजी में पूरा समय निकला है। उन्होंने गोद लिया लेकिन कार्य कोई नहीं किया। आप भी फील्ड में रहते हैं, हम भी रहते हैं, एक कोई बता दे पब्लिक की ये कार्य उन्होंने किया है गोद लेने के बाद में। अभी मैं बता रहा हूँ अब्राहिमपुर में हमने, आप जाएंगे एक दिन मैं वहां पर भी लेके चलूंगा आपको, वहां पर अच्छी चौपाल बन रही है, 300 गज में तीन मंजिला बनेगी, दो मंजिल तक अभी वो बन चुकी है, लेंटर डल रहा है उसमें, और इतनी अच्छी बनेगी कि यहाँ पर आसपास में किसी को ना फार्म हाउस बुक नहीं करना पड़ेगा। तो वो चौपाल भी विधायक श्री संजीव झा जी और आम आदमी पार्टी के द्वारा बनाई जा रही है।
वहाँ पे प्रोग्राम हो सकते हैं लोगों के,
कुशक कुशक वन के अंदर भी एक डेढ़ महीने में तैयार हो जाएगी, वो वह चौपाल भी विधायक श्री संजीव झा जी के द्वारा बन रही है। डीसीएम के अंदर भी गलियां हमने बनाई हैं, वो भी विधायक श्री संजीव झा जी के यहाँ से प्रयास से बनी है। उसके बाद नत्थू कॉलोनी देखेंगे आप, नत्थू कॉलोनी में A block, B block, C block, D block, E block, 105 गलियां हैं टोटल। 105 गलियों में पानी की पाइपलाइन डलवाई गई, उसके बाद में वहां पे वो पूरी गलियां बनाई गई हैं। नत्थूपुरा की चौपाल बन, का सौंदर्यीकरण किया गया है क्योंकि उसकी हालत बहुत खराब थी। तो यह कार्य निरंतर कैसे हुए हैं? क्योंकि विधायक जी ग्राउंड पे रहे हैं, हवा हवाई बातें नहीं है। तो हमारे पास में मुद्दा है एमसीडी के अंदर तीन बार इसीलिए बने हैं और विधायक जी हमारे
और तीन बार विधायक चलो गलती एक बार ही हो सकती है, दो बार तीन बार तो नहीं हो सकती।
तीन बार नहीं हो सकती है, आगे भी वही बनेंगे क्योंकि उनका व्यवहार, संस्कार उनके अलग ही हैं। आप कभी भी देखा होगा कि लोगों के बीच में ऐसे रहते हैं आम आदमी की तरह ही, कभी कोई पावर नहीं ले रखी है उन्होंने। आज आप देखेंगे बीजेपी के पास लोग जाते समय डरते हैं कि वहां जाएंगे तो निकाल देंगे, वो कर देंगे, लेकिन विधायक जी रोड पे जा रहा है तो रिक्शा वाला भी उसको दो बात सुना देता है, वो कभी पलट के जवाब नहीं देते हैं। उसके बाद में आप आगे चलेंगे, प्रदीप बिहार है, पूरा प्रदीप बिहार बनाया है। उत्तराखंड कॉलोनी पूरी विधायक जी के द्वारा बनाई गई है, उत्तराखंड कॉलोनी। अजीत बिहार पूरा बनाया है। तोमर कॉलोनी कितनी बड़ी है, तोमर कॉलोनी, तोमर कॉलोनी का पूरा काम विधायक जी के द्वारा किया गया है।
राहुल जी, आखिर में मेरा आपसे यही सवाल रहेगा, अगर कादीपुर वार्ड छः से अगर प्रत्याशी आते हैं निगम निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी से, तो जैसे आपने बताया कि काफ़ी कार्य हो रहे हैं अभी जो एक निगम पार्षद को करने चाहिए, लेकिन आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता लगे हुए हैं, लीन है लोगों की सेवा में। तो जैसे कोई प्रत्याशी अगर आम आदमी पार्टी से कादीपुर में आते हैं तो और कितना विकास होने वाला है?
विकास हमने बहुत करके दिखाया है। हमें तो अब एक काम करना है, जैसे जनता किससे परेशान है, जनता बोलती है कि हमारे घर पे कूड़ा होता है उसके उठाने के लिए गाड़ी नहीं आती है, हम गाड़ी की व्यवस्था करवाएंगे प्रत्येक कॉलोनी में।
जैसे मैं आपको रोकना चाहूँगा कि कुछ टाइम पहले आप अभी भी एक दो जगह आपको जगह दिख जाए कि पोस्टर लगे हुए हैं बहुत बड़े बड़े कि तेरह हज़ार का मतलब घपला है, जो भी भाजपा के वाले वहाँ से बात सामने आती है तो यही कहते हैं कि बात हो पाती है हमारी कि आ, पैसे नहीं है तो इसलिए कूड़े की गाड़ी नहीं आती, ड्राइवर नहीं है, तो ऐसे ऐसे आरोप लगाते रहते हैं आम आदमी पार्टी में।
हम पब्लिक को यही समझा रहे हैं कि आप आम आदमी पार्टी को चुने एमसीडी में भी, तो ये जो इनकी ड्रामेबाजी है ये बंद हो जाएगी। कि अब पब्लिक को क्या बोलते हैं, पब्लिक जाती है कि कूड़े की गाड़ी नहीं आ रही है, वो बोलते हैं कि हमारे पास फंड नहीं है, अरविंद जी अरविंद अरविंद जी पैसे नहीं देते हैं।
हाँ। वही कह रहे हैं कि पैसा अटका रखा है। हाँ, ये बोला है।
देखो, कुछ करने के लिए ना, कुछ कोई कार्य करना है तो उसके लिए मेहनत लगती है।
मैंने
अभी आपने पहले सुना होगा कि अनऑथराइज में काम नहीं करेंगे ये बोलते थे, तो अरविंद जी ने बिल पास करा, तो ये भी तो बिल पास कर, कर सकते थे कि भाई अच्छी अच्छी गाड़ियां आए। इन्होंने पूरा दिमाग लगाया है दूसरी साइड। स्कूल देख लो आप, इनके स्कूल इतने खराब हैं, हॉस्पिटल देख लो सब खराब हैं। पंद्रह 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 साल से इन्होंने निरंतर पब्लिक को परेशान करा है।
जैसे छोटे बच्चों की क्लास एमसीडी के अंडर आ जाती है तो हाँ।
अब की बार हमें पब्लिक के बीच में जाते हैं तो हमारे पास में सवाल है कि हम बोलते हैं पब्लिक को हमने स्कूल अच्छा किया है कादीपुर का, आप इसलिए वोट करना। वो क्या बोलेंगे कि हमने पचास गज का कोई घर बना रहा था, लेंटर माफिया आके परेशान कर रहे हैं, क्या वो ये बात बोलेंगे? हम बोलेंगे कि हमने अच्छा स्कूल बनाया है, हम कादीपुर वार्ड में तीन सौ निन्यानवे करोड़ का प्रोजेक्ट आया, स्कूल हब बनेगा, यहाँ के बच्चे बच्चों का भविष्य बनेगा, हम ये बोलकर वोट मांगेंगे।
हाँ जी।
हमने कादीपुर स्कूल की चार मंजिला स्कूल बनाया है चार मंजिल का अच्छा।
मतलब जैसे एक सप्ताह में आने का प्रस्ताव रखते हैं, यहाँ तो सप्ताह में आने से पहले प्रस्ताव रख चुके हैं।
हम समझा रहे हैं, हम निरंतर लोगों के बीच में हैं। दो बार आपने देखा होगा कोरोना महामारी की लहर आई थी, हम उसमें भी लोगों के बीच में रहे। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, आप लोगों के बीच में जाएं, सर्वे करें। आम आदमी पार्टी की पूरी टीम, आम आदमी पार्टी का विधायक।
तभी तो मैंने आपको बताया ना कि लोगों के वहां से तो हमें आम आदमी पार्टी ही सुनाई देता है,
हाँ, तो हमने काम किया है ना इसलिए, क्योंकि हम आज आप बोल दो कि आप किसी भी गली कॉलोनी में आप प्रोग्राम रखें और हमें बुलाएं तो हम सीधे चले जाएंगे, क्योंकि ऐसी कोई कॉलोनी और ऐसा कोई गांव नहीं है जहां आम आदमी पार्टी ने कार्य नहीं किया हो।
जहाँ आपसे वाकिफ ना हो।
तो हम काम के नाम पे वोट मांगेंगे, न कि हम जैसे बोलते हैं ये डायलॉग बाजी करेंगे। डायलॉग बाजी पे देखो ये समझ चुकी है अब की बार पब्लिक कि इनके डायलॉग और भाषणबाजी से वोट नहीं देगी। बिल्कुल।
तो दर्शकों, काफ़ी विस्तार से यहाँ पे जानकारी प्राप्त हुई। राहुल शर्मा और rakesh sharma kadipur Ward No.6 से विधायक प्रतिनिधि हैं, उपाध्यक्ष भी आम आदमी पार्टी से। तो काफ़ी वार्तालाप हुआ इनसे, आम आदमी पार्टी द्वारा कितने कार्य यहाँ पे हुए, आपने राहुल शर्मा की जुबानी सुना। तो आखिर में मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा, आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिए। और आपकी इस खबर को लेकर के क्या राय है, आप अपनी राय अवश्य दे सकते हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं शोभित सैनी, मेरे सहयोगी गुड्डू के साथ देखते रहिए AA news.